उत्तर प्रदेश में हो रही 69,000 असिस्टेंट टीचर भर्ती के लिए जो फॉर्म भरे जा रहे हैं तो उसमें बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो अब रजिस्ट्रेशन में या फिर फाइनल फॉर्म सबमिट करने के पश्चात उन्हें पता चल रहा है कि उन्होंने फॉर्म में कोई त्रुटि कर दी है और वो उसको लेकर काफ़ी अशांत हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अब ये सवाल बार बार पूछा जा रहा है कि क्या वो अब अपने फॉर्म में संशोधन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, या फिर दोबारा फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं। बहुत सारे एस्पायरेंट इस बात को लेकर डर रहे हैं कि अगर वो दो दूसरा फॉर्म भरते हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि उनके दोनों फॉर्म रिजेक्ट हो जाएँ और उन्हें परीक्षा में सम्मिलित ही न होने दिया जाए। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में अगर आप जो जनरल गाइडलाइंस जारी की गई है उसका पेज नंबर 11 के अंतर्गत जो ऑनलाइन आवेदन के संदर्भ में है उसमें पैरा सिक्स और एट आपकी काफ़ी मदद कर सकता है। पैरा सिक्स लिखता है कि अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन पंजीकरण सबमिट या फाइनल सेव करने के उपरांत किसी ब्यौरे में परिवर्तन या सुधार के लिए अनुरोध को किसी भी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा। यानी कि अगर आप फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देते हैं तो फिर फॉर्म में किसी प्रकार का सुधार आप नहीं कर पाएँगे। किसी भी कारण से पुष्टिकरण पृष्ठ में अभ्यर्थी द्वारा भरे गए किसी त्रुटिपूर्ण ब्यौरे से उत्पन्न किसी भी परिणाम के लिए परीक्षा संस्था उत्तरदायी नहीं होगा, यानी कि पूरी ज़िम्मेदारी अभ्यर्थियों की बनती है। अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन भरा गया संशोधित विवरण ही अंतिम होगा और भविष्य में ऑनलाइन कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर पैरा आठ इसके बाद कहता है कि अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अभ्यर्थी एक से अधिक ऑनलाइन आवेदन ना करें। ठीक है, अभ्यर्थी द्वारा एक से अधिक ऑनलाइन आवेदन किए जाने की स्थिति में आवेदन शुल्क जमा किए गए अंतिम ऑनलाइन आवेदन को मान्य करते हुए अन्य आवेदन निरस्त कर दिए जाएँगे, जिसका संपूर्ण उत्तरदायित्व अभ्यर्थी का होगा। यानी कि पैरा आठ के अकॉर्डिंग अगर आप माने तो ये बात बिल्कुल सत्य है कि अगर आप फॉर्म में कोई त्रुटि कर देते हैं, देखिए मान लीजिए अगर आपने रजिस्ट्रेशन में कोई त्रुटि कर दी, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के समय ही सारी जानकारियाँ आपसे ले ली जा रही हैं, तो अगर रजिस्ट्रेशन में आपसे कोई त्रुटि हो जाती है तो आप उस पर फीस ही जमा ना करें, एक सही रजिस्ट्रेशन फिर से करें और उस पर फीस आप जमा कर दें। लेकिन जो अभ्यर्थी गलत रजिस्ट्रेशन कर दे रहे हैं और उस पर फीस जमा करके फाइनल सबमिट भी कर दे रहे हैं, यानी कि अपना फॉर्म पूरी तरह से कंप्लीट कर दे रहे हैं, तो उनके लिए एक बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि गलत डेटा जमा हो गया है तो अब क्या किया जाए। फ्रेंड्स, ऐसी स्थिति में भी आप दोबारा से नया रजिस्ट्रेशन कीजिए और सही सही पूरी जिसमें प्रविष्टियाँ जो हैं, जो भी एंट्री जिसमें डालनी है, बिल्कुल सही तरीके से उसमें आप डालें, फिर से दोबारा से आप उसका शुल्क जमा करें और फाइनल सबमिट कर दें। तो यहाँ पर जो फॉर्म आप अंतिम बार जमा करेंगे केवल वही मान्य होगा और उसके पहले जो भी फॉर्म या रजिस्ट्रेशन आपने किए हैं वो सारे अमान्य घोषित कर दिए जाएँगे। पैरा आठ में यह बात स्पष्ट रूप से लिखा गया है और इसे आप स्वयं पढ़ सकते हैं। तो इसलिए अगर आपने अपने रजिस्ट्रेशन में कोई त्रुटि कर दी है तो एक नया रजिस्ट्रेशन कर लें और अगर आपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया है और आपने कोई त्रुटि उसमें कर दी है तो बेहतर यही होगा कि मानसिक शांति से बढ़कर कोई चीज़ नहीं होती है। आप एक नया रजिस्ट्रेशन कर लें, फीस जमा कर दें और फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दें, लेकिन सावधानी से, ताकि कोई भी गलती ना होने पाए, क्योंकि आपकी एक गलती की कीमत उसकी फीस लगभग 600 या 400 रुपये हो सकती है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और उम्मीद करता हूँ कि वीडियो को आप लाइक भी करेंगे, अपने दोस्तों में आप शेयर भी करेंगे, ताकि ऐसे अभ्यर्थियों की मदद हो सके जो रजिस्ट्रेशन करने में या फिर फॉर्म को फाइनल सबमिट करने में त्रुटि कर दे रहे हैं। धन्यवाद, आप सभी को मेरा नमस्कार।